सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को सबसे पहले वीडियो अपडेट पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे आपकी जो UPTET है, UPTET की जो एग्जाम है उससे रिलेटेड अपन जो इंपॉर्टेंट जो बुक्स हैं उससे रिलेटेड अपन बात करेंगे। देखिए मेरे पास कई स्टूडेंट की कमेंट आई थी कि सर UPTET के लिए कौन सी Book है वो हमको पढ़नी चाहिए, उसके लिए आप प्रेफर कीजिए कि कौन कौन सी Book है उसमें अच्छा कंटेंट है वो लिखा गया है, जिसके कारण हम UPTET की एग्जाम की तैयारी करके और बाद में सेल्फ स्टडी करके भी इस एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं। तो देखिए आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे UPTET के लिए आप अगर आपने Book परचेज नहीं की है, देखिए पहले तो आपने अगर Book परचेज कर ली है तो आप उन्हीं Book से स्टडी कीजिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि आपको आप परचेज की हुई Book है उसको वापस दे दीजिए या फिर उसके बावजूद आप दूसरी Book परचेज कीजिए। आपने जो परचेज की है वो भी अच्छी Book परचेज की होगी, मुझे ऐसी उम्मीद है, और आप उसी Book से तैयारी कीजिए। लेकिन जिस भी कैंडिडेट ने अभी तक Book है वो मार्केट से परचेज नहीं की है तो उसको मैं कुछ बता रहा हूँ। Book है वो अलग अलग, जैसे चाइल्ड डेवलपमेंट के लिए कौन सी Book पढ़नी चाहिए आपको, सामाजिक अध्ययन के लिए कौन सी Book है वो पढ़नी चाहिए, जो मैथमेटिक्स है उसके लिए कौन सी Book आपको पढ़नी चाहिए, जो अच्छा कंटेंट लिखा गया है ना उसकी अपन बात करेंगे। देखिए मुझे इसके लिए कोई अलग से बेनिफिट नहीं मिल रहा है, अलग से कोई प्रॉफिट नहीं है, ना ही मैंने आपको कोई Book परचेज करने की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है जहाँ से अगर आप Book परचेज करेंगे तो मुझे कुछ मिलने वाला है, ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं है। मेरे पास कमेंट आई थी UPTET के स्टूडेंट के लिए कि सर कौन सी Book पढ़े ऐसा आप बताइए, तो मैं जो आपको Book प्रेफर कर रहा हूँ आप वो खरीद सकते हैं, आप मार्केट में कहीं से भी खरीद सकते हैं, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आपको ये बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करूँगा कि आप इसी लिंक से Book खरीदोगे तो आपको ये उचित रहेगा। आप कहीं से भी Book मार्केट में कहीं भी शॉप से, किसी से भी शॉप से आप Book खरीद सकते हैं। तो देखिए UPTET का जो पाठ्यक्रम है उसमें क्या क्या सिलेबस में पूछा जाने वाला है उसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा कल या परसों में, उसमें अपन कंप्लीट बात करेंगे आपके UPTET में पाठ्यक्रम में कौन कौन सा आपका सिलेबस है, कंप्लीट सिलेबस की अपन बात करेंगे। इसलिए सब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको अपलोड हो जाए। जब भी इसके पाठ्यक्रम से रिलेटेड या फिर और भी कोई नोटिस अगर अपलोड किया जाता है तो आपके पास उसकी सूचना मिल जाए। देखिए UPTET के जो एग्जाम है, एग्जाम डेट कब है, इसके एडमिट कार्ड कब रिलीज होंगे, इसकी फॉर्म भरने की जो स्टार्टिंग डेट है वो क्या है, लास्ट डेट कब है, आंसर की कब आएगी, रिजल्ट कब आएगा, इसके लिए मैंने आपको एक अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है। सारा जो शेड्यूल है वो जारी हो चुका है UPTET के लिए, उसकी लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ से उस वीडियो को देख सकते हैं। UPTET का पूरा शेड्यूल है वो जारी किया जा चुका है। देखिए सभी बुनियादी अवधारणाओं को सीखना जरूरी है। अगर आप UPTET के एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपको बेसिक जो कंसेप्ट है उसको आपको क्लियर होना जरूरी है। अभ्यास के लिए उच्च गुणवत्ता के जो प्रश्न है वो भी आपको क्लियर होना जरूरी है कि यानी हाई लेवल के जो क्वेश्चन है आपको वो भी हल करने पड़ेंगे, क्योंकि इस बार जो UPTET का जो लेवल है वो इतना सरल रहने नहीं रहने वाला है। इस बार एग्जाम और उसका लेवल है वो हार्ड होगा। UPTET के पास उम्मीदवारों के द्वारा जो सुझावित जो पुस्तकें हैं वो Book मैं आपको प्रेफर करने जा रहा हूँ। तो देखिए बात करते हैं पहले बाल विकास और शिक्षण के लिए जो सर्वश्रेष्ठ पुस्तक है उसकी अपन बात करते हैं। तो देखिए बाल विकास और शिक्षण के लिए जो सर्वश्रेष्ठ पुस्तक है वो आप देख सकते हैं किरण प्रकाशन की जो Book है वो एक अच्छी Book है। देखिए जो भी स्टूडेंट मतलब UPTET के पास आउट स्टूडेंट है उसके द्वारा डिस्कस करने के बाद में उन्होंने ये सुझाव बिल्कुल दिया है कि UPTET में जो बाल विकास और जो अध्यापन विद्या है यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट जो पेडागोगी है उसमें जो किरण प्रकाशन है, किरण प्रकाशन के द्वारा ये जो पुस्तक है वो काफ़ी उपयुक्त है। देखिए UPTET बाल विकास और अध्यापन के लिए किरण प्रकाशन की बुक है वो आप पढ़ सकते हैं। इस पुस्तक की विशेषताओं की अगर अपन बात करें तो देखिए इस पुस्तक में जो मात्रा है यानी कि इसका जो कंटेंट है और जो सामग्री है उसकी गुणवत्ता है वो क्या है, अच्छी है, यानी अच्छी गुणवत्ता का कंटेंट इसमें प्रोवाइड करवाया गया है। और इसी के साथ साथ में पिछले वर्षों के जो हल हल जो प्रश्न पत्र है उसको भी ये कवर करती है, यानी कि आप तैयारी करेंगे, तैयारी करने के साथ साथ में आपको ये आइडिया लग जाएगा कि पिछले जो सालों में UPTET में किस तरीके से जो क्वेश्चन है वो पूछे जा रहे हैं। हालांकि पेपरों की संख्या है वो क्या इसमें कम दे रखी है, लेकिन इससे आपको ये आइडिया लग जाएगा कि जो परीक्षा का जो पैटर्न है यानी वो जो महत्वपूर्ण विषयों को कवर करती है, यानी कि परीक्षा का पैटर्न है वो किस तरीके से है, कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और जो महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जो इसमें सब्जेक्ट है वो कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन है वो मैक्सिमम बनने की संभावना होती है। इससे आप इस बुक से आपको आइडिया लग जाएगा। तो इसमें देखिए प्रश्न जो इसमें दिए गए हैं वो काफ़ी मात्रा में इसमें क्वेश्चन दिए गए हैं, तो आप ये बुक आपके लिए अच्छी है अगर आप बाल विकास की आप ये अध्ययन करना चाहते हैं UPTET के लिए। पूरे पाठ्यक्रम को ये कवर करता है, ऐसा नहीं है कि इसमें एक भी जो सब्जेक्ट है उसको छोड़ा गया है, पूरे पाठ्यक्रम को ये बुक है वो कवर करती है। और इसी के साथ में आपके ज्ञान को परीक्षण करने का इसमें मौका दिया गया है। मौका इसलिए देता है क्योंकि इसमें जो मॉडल पेपर भी दिए गए हैं जिसके आप अगर कोई कंसेप्ट अगर आप क्लियर करते हैं तो उसके बाद में खुद से आप मॉडल टेस्ट पेपर है उसको आप हल कर सकते हैं, जिसके माध्यम से आपको कितनी मतलब कंटेंट तैयार हुआ है उसके माध्यम से आपको इसका आइडिया लग जाएगा। तो आप इस बुक का जो कवर पेज है वो देख सकते हैं, इस तरीके से इसका कवर पेज है। आपको ये बुक खरीदनी चाहिए। अगर आपने अभी तक कोई भी बुक नहीं खरीदी है तो आप किरण प्रकाशन की ये बुक खरीद सकते हैं। बाल विकास और अध्यापन शिक्षा के लिए, चाइल्ड डेवलपमेंट और जो पेडागोगी है उसके सब्जेक्ट के लिए आप किरण प्रकाशन की बुक है वो खरीद सकते हैं। अब देखिए आगे अपन बात करते हैं अंग्रेजी भाषा के लिए आपको कौन सी बुक है वो सर्वश्रेष्ठ आपकी होनी चाहिए। तो देखिए अगर आप अंग्रेजी भाषा की अगर अपन बात करें तो देखिए अंग्रेजी भाषा के लिए आपको ये बुक है वो प्रेफर करनी चाहिए। ये बुक है वो पियर्सन प्रकाशन के द्वारा ये है और लेखक का नाम है गीता साहित्य। गीता साहित्य के द्वारा ये बुक है वो प्रकाशित की गई है पियर्सन प्रकाशन के द्वारा। इस पेज, इस बुक है उसका कवर पेज है वो आप देख सकते हैं। इस तरीके से ये देखने में उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा है, देखने में इसका कवर पेज है वो इस तरीके से। इस पुस्तक की अगर अपने विशेषताओं की बात करें तो पूरे पुस्तक है वो पूरे पाठ्यक्रम को कवर करती है, यानी कि हर एक सब्जेक्ट को इसमें कवर किया गया है। अभ्यास के लिए इसमें पर्याप्त मात्रा में सामग्री है वो भी दी गई है। समझने का जो तरीका है और जो शैली है वो बिल्कुल आसान इसमें दी गई है। अगर आप कोचिंग भी नहीं करते हैं, सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो भी इस बुक में इतनी अच्छी तरीके से मतलब समझाया गया है कि आपको मतलब समझने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप इंग्लिश भाषा की तैयारी करना चाहते हैं तो आप ये गीता साहित्य की जो बुक है वो आप परचेज कर सकते हैं। इसमें शिक्षण और अधिग्रहण, भाषा शिक्षण के सिद्धांत, चार कौशल जैसे बोलना, सुनना, पढ़ना, लिखना है, ये सारे इसमें अलग अलग कक्षाओं के माध्यम से, चुनौतियों के माध्यम से शब्दावली, व्याकरण, सीखना सामग्री और उपचारात्मक शिक्षण भी इसमें शामिल किया गया है। तो ये एक अच्छी बुक है अगर आप इंग्लिश की तैयारी करना चाहते हैं और UPTET एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो पियर्सन प्रकाशन के द्वारा ये गीता साहित्य की जो बुक है वो आप परचेज कर सकते हैं। इसका जो कवर पेज है वो आप देख लेना, इस तरीके से इसका कवर पेज है। तो ये बुक आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं कहीं से भी। देखिए अब आगे अपन बात करते हैं हिंदी के लिए कौन कौन सी बुक है वो आपको सर्वश्रेष्ठ है जो आपको UPTET एग्जाम के लिए तैयारी करनी चाहिए। तो देखिए हिंदी की जो बुक है उसका कवर पेज है वो कुछ इस तरीके से डायमंड पावर लर्निंग के नाम से जो बुक है वो मार्केट में मिलती है। आप किसी भी बुक डिपो से, किसी भी शॉप से आप खरीद सकते हैं। हिंदी के लिए जो बुक है वो आप डायमंड पावर लर्निंग जो हिंदी भाषा की जो बुक है वो आप खरीद सकते हैं, क्योंकि इसमें जो कंटेंट दिया गया है वो भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। UPTET के जो उम्मीदवारों की आवश्यकता के मुताबिक ये जो पुस्तक है वो क्या है, उपयुक्त है। इस पाठ्यक्रम में जो अच्छी तरीके से इसको कवर करता है और पर्याप्त मात्रा में इसमें कंटेंट लिखा गया है। देखिए इस्तेमाल की गई भाषा है वो स्पष्ट है और इसको समझना भी आसान है। पिछले वर्षों के सवालों को भी इस पुस्तक में शामिल किया गया है, क्योंकि लास्ट ईयर में जो भी UPTET में जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको भी ये पुस्तक है वो कवर करती है। तो UPTET के एग्जाम की आप तैयारी करें तो हिंदी के लिए मैं आपको ये बुक है वो प्रेफर करूंगा। डायमंड पावर लर्निंग के द्वारा ये पुस्तक है वो आप हिंदी की भाषा के लिए खरीद सकते हैं। अब देखिए आगे अपन बात करते हैं सामाजिक अध्ययन के लिए आपको कौन सी पुस्तक है वो सर्वश्रेष्ठ है। तो देखिए सामाजिक अध्ययन की जो बुक है वो आप दिशा पब्लिकेशन के नाम से जो बुक है वो आपको मार्केट में मिल जाएगी, कहीं से भी आप ये दिशा पब्लिकेशन की बुक है वो खरीद सकते हैं। सामाजिक अध्ययन के लिए दिशा पब्लिकेशन की बुक है वो उपयुक्त है। अगर इसकी अपन विशेषताओं की बात करें तो अच्छी तरीके से ये पाठ्यक्रम को कवर करती है और पर्याप्त मात्रा में इसमें सामग्री लिखी गई है। इसकी भाषा है वो भी स्पष्ट है, उसको समझना भी आसान है। पूरे विषय को विस्तृत अवधारणा, ये बात इसकी खासियत बात है। ये अलग यही है कि पूरा मतलब इसमें सामाजिक अध्ययन का जो भी टॉपिक आप पढ़ोगे तो पूरे इसमें विस्तृत दिया गया है। अगर आप इसमें नोट्स अगर आप खुद ही बनाने पड़ेंगे, इसमें नोट्स रूप में ये, ये बुक है वो आपको नहीं मिलेगी। इसमें विस्तृत पाठ्यक्रम है, विस्तृत अवधारणा रहित सहित जो बुक है वो इसमें कवर करती है। पिछले साल को जो दिए हुए परीक्षा जो पेपर है उसको भी ये बुक है वो कवर करती है। उम्मीदवारों को हाल ही के वर्षों में परीक्षा पैटर्न और विभिन्न टीईटी की परीक्षा में पूछे गए सवालों के बारे में ये जानकारी प्रदान करती है। यानी कि ऐसा नहीं है कि आप अगर UPTET के एग्जाम की तैयारी करें तो आपको UPTET के एग्जाम के क्वेश्चन इस बुक में देखने को मिलेंगे। आपकी जो अदर स्टेट की जो भी टेट की जो एग्जाम होती है उसके क्वेश्चन भी आपको इस बुक में देखने को मिलेंगे। तो सामाजिक अध्ययन की, सामाजिक विज्ञान की अगर आप तैयारी करते हैं तो आप जो दिशा पब्लिकेशन के नाम से जो बुक आपको मार्केट में किसी भी बुक शॉप पर मिल जाएगी वो बुक आप परचेज कर सकते हैं अगर आप UPTET के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। अब देखिए आगे अपन बात करते हैं पर्यावरण अध्ययन के लिए कौन सी बुक है वो सर्वश्रेष्ठ रहेगी। तो पर्यावरण अध्ययन की अगर हम बात करें तो विलय नाम की जो बुक आती है वो आप खरीद सकते हैं मार्केट से। एनवायरनमेंट स्टडी के लिए टेट और अलग अलग जो भी राज्य में जो टेट के एग्जाम होते हैं उसके लिए आप जो विलय प्रकाशन की जो बुक आती है वो सर्वश्रेष्ठ बुक आती है, अच्छी बुक आती है। इसमें जो कंटेंट दिया गया है वो अच्छा दिया गया है, सभी अध्यायों के उदाहरण है और साथ में प्रैक्टिकल प्रश्न है वो इसमें दिए गए हैं, जिसके कारण आपकी तैयारी है उसका लेवल है वो आपको अच्छा उसमें सुधार कर सकते हो। इसमें अवधारणा को संशोधित करने में सहायता के लिए परीक्षा में के अनुसार पुस्तकें, वास्तविक परीक्षाएं और तीन मॉक टेस्ट को भी इसमें शामिल किया गया है। यानी कि आपने जो भी पढ़ा है उसके माध्यम से आपको कितना याद रहा है, आपके जो एग्जाम में बैठोगे तो आपको किस तरीके से एग्जाम में पेपर मिलेगा, इस तरीके से तीन मॉक टेस्ट भी इस एग्जाम इस पुस्तक में है वो कवर किए गए हैं। तो आप खुद से भी अपना टेस्ट है वो दे सकते हो। देखिए यह पाठ्यक्रम को अच्छी तरीके से कवर करता है और इसमें पर्याप्त मात्रा में सामग्री है वो दी गई है। देखिए इस्तेमाल की गई भाषा है वो स्पष्ट है और इस भाषा को समझना भी आसान है। तो देखिए जो एनवायरनमेंट स्टडी की जो बुक है वो आप इसमें विलय प्रकाशन नाम से जो बुक आती है मार्केट में आप किसी भी बुक शॉप से खरीद सकते हो। यह बुक है वो अच्छी बुक है अगर आप UPTET एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। अब देखिए बात करते हैं आगे अपन अंक गणित की और संख्यात्मक योग्यता यानी क्वांटिटी एप्टीट्यूड की मैथमेटिक्स से रिलेटेड आपको कौन सी बुक है वो खरीदनी चाहिए अगर आप UPTET एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो देखिए मैथमेटिक्स के लिए शायद सभी को पता हुआ आर एस अग्रवाल है वो क्या है एक अच्छे लेखक है। आर एस अग्रवाल की बुक है वो मैं आपको प्रेफर करना चाहूँगा अगर आपने अभी तक कोई भी बुक है वो नहीं खरीदी है तो। बुक का नाम है डॉक्टर आर एस अग्रवाल द्वारा मात्रात्मक योग्यता एवं प्रकाशन एस चंद के नाम से बुक है वो आपको मार्केट में मिल जाएगी किसी भी बुक शॉप से।
आप ये बुक है वो खरीद सकते हैं। इस पुस्तक में सभी बुनियादी अवधारणाएं उसको शामिल किया गया है और अवधारणाओं को समझने के लिए इसमें काफ़ी आपको मदद मिलती है। इसमें जो मतलब क्वेश्चन दिए गए हैं वो काफ़ी मात्रा में क्वेश्चन दिए गए हैं, भाग ए और भाग ब, इस तरीके से प्रश्नमाला ए और बी के माध्यम से कई इसमें क्वेश्चन दिए गए हैं। लास्ट ईयर एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको भी इस बुक में शामिल किया गया है। इसकी गुणवत्ता है वो अच्छी है और अच्छी मात्रा में इसमें जो पर्याप्त कंटेंट है वो दिया गया है। तो अगर आप मैथमेटिक्स के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और UPTET एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको डॉक्टर जो आर एस अग्रवाल की जो बुक है एस चंद्र नाम से जो पब्लिश होती है, आपको ये बुक है वो खरीदनी चाहिए। अब देखिए अपन बात करते हैं कि आपका जो पेपर फर्स्ट होगा और जो पेपर सेकंड है, कुछ स्टूडेंट ने ये भी कमेंट किया था कि सर पढ़ने के लिए इतना टाइम नहीं बचा है, तो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के लिए कंप्लीट कौन सी बुक खरीदें हमें ये बता दीजिए, अलग अलग बुक आप नहीं बताएं। तो देखिए अगर आप अलग अलग बुक खरीदना, पहले तो मैं आपको यही प्रेफर करूँगा कि हर बुक आपको अलग अलग खरीदनी चाहिए, यानी मैथमेटिक्स की अलग खरीदनी चाहिए, हिंदी की आपको अलग से गाइड खरीदनी चाहिए, इंग्लिश की अलग से, सामाजिक अध्ययन की अलग से। इस तरीके से आप अध्ययन करोगे तो क्या होगा कि हर एक चीज़ को समझना आसान हो जाएगा और हर एक चीज़ का कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। लेकिन अगर फिर भी कुछ स्टूडेंट्स चाहते हैं कि हमें एक ही बुक में सारा कंटेंट मिले, यानी कि सामाजिक अध्ययन भी मिले उसमें, हिंदी से रिलेटेड भी उसमें मिले, उसमें सामाजिक विज्ञान भी मिले, मैथमेटिक्स, सारे क्वेश्चन नंबर एक ही बुक में मिले, तो आप उपकार पब्लिकेशन की जो बुक आती है वो आप खरीद सकते हैं। वरना किरण प्रकाशन की जो बुक आती है उसमें भी जो बुक आती है वो एक बुक ऐसी आती है जिसमें सभी कंटेंट को शामिल किया गया है, तो आप ये बुक भी आप खरीद सकते हैं मार्केट से, आप किसी भी बुक डिपो पर आपको ये मिल जाएगी। और देखिए UPTET की जो परीक्षा है उम्मीदवारों को जल्द से जल्द इस परीक्षा का आयोजन है वो करवाया जाएगा। इसकी एग्जाम डेट है वो भी डिक्लेयर हो गई है, मैंने आपको वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है, डिस्क्रिप्शन में आप उस वीडियो की लिंक दे रखी है, आप उस वीडियो को देख लेना। उसमें एग्जाम डेट है वो भी डिक्लेयर हो चुकी है, आपके एडमिट कार्ड है वो भी कब आएंगे वो भी सब सारा उसमें बता रखा है मैंने, आपके आंसर की है वो कब आएगी, रिजल्ट है वो कब घोषित किया जाएगा, तो हर एक चीज़ का शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। इसलिए यूपी परीक्षा के लिए उम्मीदवारों को जल्द से जल्द परीक्षा की तैयारी शुरू कर देने की सलाह दी जाती है, क्योंकि टाइम आपके पास बहुत कम बचा है। आप एग्जाम की तैयारी है वो जल्दी शुरू कर दीजिए और इस कारण इस साल जो प्रतियोगिता का जो स्तर होगा वो क्या हो, कठिन होगा, कठिन होने की इस बार उम्मीद है पूरी पूरी। तो देखिए इस तरीके से ये कुछ Important Book हैं। अगर आपने अभी तक मार्केट से कोई बुक नहीं खरीदी है, देखिए मैं आपको फिर से बोलना चाहता हूँ, अगर आपने मार्केट से बुक खरीद ली है, परचेज कर ली है, तो आपको फिर से पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अभी तक आपने मार्केट से बुक परचेज नहीं की है तो ये कुछ Important Book हैं जिनमें अच्छा कंटेंट दिया गया है, आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं और इसमें सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। अगर आप इन बुक से सेल्फ स्टडी करोगे तो इन बुक में इतना अच्छा कंटेंट दिया गया है कि आपको किसी चीज़ को समझने में अगर आपको कठिनाई हो रही है तो जो क्वेश्चन का जो आंसर दिया गया है उसमें इस तरीके से समझाया गया है कि आपको वो हर चीज़ है वो क्लियर हो जाएगी, यानी आपको कोचिंग करने की जरूरत इसमें नहीं पड़ेगी। आप अगर सेल्फ स्टडी भी कर रहे हैं तो इन बुक के माध्यम से आप आराम से स्टडी है वो कर सकते हैं। तो देखिए अगर आपने अभी तक बुक परचेज नहीं किया तो आप इन बुक को मैं प्रेफर करने की आपको सलाह दूंगा, इन बुक को आप खरीद सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम आपको हर एक स्टडी मटेरियल है, हर एक गाइडलाइन है वो आपको प्रोवाइड करवाते रहते हैं, हर एक नोटिस के बारे में आपको सूचना प्रोवाइड करवाते रहते हैं। किसी जो UPTET है उसका जो पाठ्यक्रम है वो भी आपको जल्दी से प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। इसलिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and keep learning. जय हिंद, जय भारत।